नमस्ते, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल cooking tasty में। आज हम बनाएंगे Schezwan chutney. तो आइए शुरू करते हैं Schezwan chutney बनाना। इसके लिए हम लेंगे हरा धनिया और उसकी सॉफ्ट टहनियों को यूज़ करेंगे। इसकी स्टेम बिल्कुल सॉफ्ट या मुलायम होनी चाहिए। अब हम उन्हें बारीक बारीक कट करते हैं। साथ ही हम लेंगे एक से डेढ़ सौ ग्राम लाल मिर्च और हम उसे एक बाउल में उबालकर ठंडा करने के बाद मिक्स करेंगे, पीसेंगे। बारीक कटी हुई धनिया की टहनियाँ, बहुत ही बारीक कटे हुए अदरक जिसे हम एक टेबलस्पून यूज़ करेंगे, साथ ही लहसुन बारीक बिल्कुल, कॉर्नफ्लोर जिसे हम चटनी की थिकनेस के लिए यूज़ करेंगे, सोया सॉस और विनेगर, स्वाद के लिए नमक, और हम शुगर का भी यूज़ करेंगे। चटनी के कलर के लिए हमने यूज़ किया है लाल कश्मीरी मिर्च। अब हमने मिर्च को गर्म पानी में उबाल कर ठंडा कर लिया है। अब हम इसे बारीक पेस्ट बनाते हैं, दरदरा पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट कुछ इस तरह का होना चाहिए, दरदरा। करीब एक से डेढ़ कप के बराबर यह पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम एक पैन में तीन टेबलस्पून ऑयल लेते हैं। ऑयल कुछ ज़्यादा ही लेंगे जिससे चटनी काफ़ी दिनों तक चलती है। अब हम इसमें ऐड करते हैं लहसुन दो टेबलस्पून, धनिया के स्टेम और बारीक कटे हुए अदरक। ये तीनों ही चीज़ें अपनी प्रॉपर्टीज़ के लिए सबसे ऊपर हैं और हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छी हैं। हम थोड़ा ही फ्राई करेंगे, इसे थोड़ा कच्चा ही रहने देंगे। अब हम इसमें ऐड करते हैं मिर्ची का पेस्ट।
अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं। अगर ज़रूरत पड़ी तो थोड़ा और भी पानी ऐड कर सकते हैं। साथ ही कलर के लिए हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। एक स्पून नमक और छोटे टीस्पून से तीन टीस्पून हमने शुगर ऐड कर किया है। अब हम करीब पाँच मिनट तक इसे पकने देते हैं। Schezwan sauce हम फ्राइड राइस बना सकते हैं, उसमें यूज़ करते हैं। मंचूरियन, नूडल्स, मोमोस सभी में इसका यूज़ किया जाता है। ऑलमोस्ट चटनी पक चुकी है। इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर हाफ टी स्पून। तेल ऊपर तैरने लगा है। साथ ही चटनी की थिकनेस को बढ़ाने के लिए हमने एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर में पानी डाला है और उस घोल को हमने चटनी में डाला है। करीब एक मिनट तक और पकाते हैं। ऑलमोस्ट Schezwan chutney तैयार हो चुकी है, जो कि खाने के स्वाद को कई गुना बढ़ा देती है। किसी भी खानों के साथ हम इसे यूज़ कर सकते हैं। सोया सॉस और विनेगर फिर से थोड़ा सा पकाएंगे। इसके अलावा देखिए कुछ इस तरह बनकर तैयार हो चुकी है और ठंडी होने के बाद इसकी थिकनेस थोड़ी सी और बढ़ जाती है, कुछ इस तरह। अब एक एयर टाइट बाउल में हम चटनी को निकालते हैं। Schezwan chutney बनकर तैयार है। आप भी बनाइए, खिलाइए, खा खाइए और स्वस्थ रहिए। आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। हमेशा eat healthy, be healthy, be happy. Thank you.